नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौजम और आज मध्य प्रदेश की Maha Debate में बात मतगणना और काउंटडाउन की। जी हां, बस थोड़ा सा है इंतजार। मतगणना जैसे जैसे आगे बढ़ेगी वैसे वैसे नतीजों को लेकर तस्वीर साफ होती जाएगी, लेकिन इससे पहले नेताजी की धड़कनें तेज हैं और बेकरारी बढ़ी हुई है। चुनाव के दंगल में किसका मंगल होगा, अब इसके लिए थोड़ा ही समय बचा है। बीजेपी और कांग्रेस दोनों के अपने अपने दावे हैं। उधर नतीजों से पहले एक बार फिर ईवीएम पर घमासान छिड़ गया है। दिग्विजय सिंह ने एक बार फिर ईवीएम का राग अलापा है। बीजेपी ने साफ कह दिया है कि एग्जिट पोल के अनुमान से भी ज्यादा सीटें एनडीए को मिलेंगी। कुल मिलाकर नतीजों से पहले सियासी घमासान तेज है।
एग्जिट पोल से कहीं हमारा कार्यकर्ता न भ्रमित है, न हताश है, न निराश है।
मतगणना का काउंटडाउन, फिर ईवीएम पर खींचतान।
जनता का वोट अगर पड़ा है तो इनको बहुमत नहीं मिल रहा है और जो कांग्रेस पार्टी ने दो सौ पंचानवे का फिगर दिया है वो सही है।
नतीजों की बारी, सियासत भारी।
इस प्रचंड विजय का उत्सव भी, जश्न भी प्रचंड होगा भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यालयों में।
पूरे प्रदेश की मतगणना पर नजर रखेंगे। एक एक काउंटिंग प्लेस जो जो जिला मुख्यालय पर है वहां भी हमारे लोग मौजूद रहेंगे।
दावों का दम, कौन होगा बेदम।
जो एग्जिट पोल की भावना है वो देश की भावना नहीं है। देश की भावना है कि दो सौ पंचानवे सीट से ज़्यादा कांग्रेस पार्टी को आएगी।
मध्य प्रदेश में उनतीस की उनतीस सीट और देश में अब की बार 400 पार फिर से मोदी सरकार।
रिजल्ट का इंतजार, नेताजी बेकरार। नतीजों को लेकर मध्य प्रदेश में सियासत गरमाई हुई है। एग्जिट पोल को कांग्रेस ने सिरे से नकार दिया है। उधर बीजेपी एग्जिट पोल के अनुमान से गदगद है। अब तस्वीर नतीजों से साफ होगी। आज मध्य प्रदेश की Maha Debate में चर्चा इसी पर। तो मध्य प्रदेश में मतगणना को लेकर बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही तैयार हैं। बस अब इंतजार काउंटिंग का है। वक्त के साथ देश की अगली सरकार की तस्वीर से धीरे धीरे पर्दा उठ जाएगा। मध्य प्रदेश की Maha Debate आज किन सवालों के इर्द गिर्द रहेगी, ये वो सवाल देख लेते हैं। पहला सवाल मध्य प्रदेश की Maha Debate में आज रहेगा ईवीएम को लेकर। खुलेगी ईवीएम, किसकी चमकेगी किस्मत? ये होगा आज का पहला सवाल। दूसरा सवाल होगा, दावों का दम कौन होगा बेदम, क्योंकि हर कोई दावे कर रहा है। तीसरा सवाल रहेगा, नतीजों से पहले ईवीएम पर घमासान क्यों है? आपने सुना ही आज किस तरह से दिग्विजय सिंह का बयान सामने आता है और ईवीएम को लेकर वो सवाल एक बार फिर खड़े कर देते हैं और कहते हैं कि देखिए दो सौ पंचानवे का जो आंकड़ा कांग्रेस पार्टी ने दिया है वो सही है और अगर 300 के पार बीजेपी जाती है तो फिर इसका मतलब ये है कि वोट जनता ने नहीं ईवीएम ने दिया है। एग्जिट पोल में तफसील क्या निकलकर सामने आई है वो आप देख रहे हैं। सी वोटर ने दिया है तीन सौ तिरपन तीन सौ तिरासी के बीच में एनडीए को, इंडिया को दिया है एक सौ बावन से एक सौ बयासी के बीच में, अदर्स के खाते में चार से बारह मैट्रिक ने दिया है तीन सौ तिरपन से तीन सौ अड़सठ के बीच में, इंडिया रहेगा एक सौ अट्ठारह से एक सौ तैंतीस के बीच में, अदर्स के पास आएगा तिरालीस से अड़तालीस के बीच का आंकड़ा। पी मार्क के पास तीन सौ तीन सौ उनसठ दिया है, एक सौ चौवन इंडिया को और तीस अदर्स को। जन की बातें दिया है तीन सौ बासठ से तीन सौ बयानवे एनडीए को और एक सौ इकतालीस से एक सौ इकसठ के बीच में रहेगी इंडिया। दस से बीस दिया है अदर्स को। ये आंकड़ा अलग अलग एग्जिट पोल में क्या अनुमान निकलकर सामने आया है वो टीवी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। और आज जो अब कुछ घंटे बाकी हैं, कल सुबह आठ बजे से ही आ, काउंटिंग शुरू हो जाएगी, तो उस पर आज के ये जो आखिरी के घंटे हैं, आज की रात कह लीजिए, किस तरह से पल पल बीतेगी आज बीजेपी और कांग्रेस पार्टी के नेताओं कार्यकर्ताओं की, उस पर बात करने के लिए हमारे साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं। बीजेपी प्रवक्ता है जितेंद्र मिश्रा जी हमारे साथ जुड़े, माफ कीजिएगा वाणी आलूवालिया जी हैं, बीजेपी का प्रवक्ता है, वो हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। जितेंद्र मिश्रा जी हैं कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, उमेश घोरमोड़े जी हैं छत्तीसगढ़ बीजेपी के प्रवक्ता हैं और साथ ही तनुज दीक्षित जी हैं राजनीतिक विश्लेषक हैं, हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आप सभी का ही बहुत बहुत स्वागत है। कांग्रेस प्रवक्ता अनुभव शुक्ला का हमें इंतजार है, अभी तक वो ज्वाइन नहीं कर पाए, जल्दी ज्वाइन करेंगे। वाणी जी, तस्वीरें हम लगातार आज जो भी सरगर्मियां हैं, चाहे वो बीजेपी की हो कांग्रेस की है, वो लगातार दिखा रहे हैं। आपके यहाँ से कई नेताओं ने मिठाई का ऑर्डर दे दिया है। दिग्विजय सिंह लेकिन कह रहे हैं कि देखिए दो सौ पंचानवे अगर आई तो कांग्रेस का दावा सही है, लेकिन 300 के पार अगर बीजेपी को मिलता है तो इसका मतलब वो जनता ने नहीं ईवीएम ने दिया है।
आपकी आवाज़ बंद हो गई है।
वाणी जी, अब आप सुन पा रही हैं मुझे?
जी जी।
सर मैम, सवाल मेरा आपसे ये है कि दिग्विजय सिंह को आपने भी सुना होगा, एक बार फिर ईवीएम को कटघरे में खड़ा कर दिया है, कहा कि दो सौ पंचानवे कांग्रेस का जो दावा है वो बिल्कुल ठीक है क्योंकि वो जनता के मन की बात है, लेकिन अगर 300 पार कल नतीजों में बीजेपी को मिलता है तो वो जनता की नहीं ईवीएम का वोट है।
जी, News18 के मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के दर्शकों को मेरी नमस्कार। मेरे साथी पैनलिस्ट को भी मैं प्रणाम करती हूँ। निश्चित है ये कि कल सुबह दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। जब हार की आहट आपके दरवाजे पर होती है, जब आपको पता है कि इसमें अब और कोई विकल्प नहीं बचा, तो दोष और प्रतिदोष देने का तो सिलसिला जारी रहेगा, शुरू रहेगा और ये पुरानी आदत है।
हम्म
पर मैं आपको ध्यान दिलाना चाहती हूँ एक पर्टिकुलर डायलॉग पे जो आज कांग्रेस के सर्वोच्च नेताओं ने दिया है, उनमें से दिग्विजय सिंह भी हैं और राहुल गांधी भी, 295 और मूसेवाले का नाम लिया, तो आप खुद connect, you can connect the dots, आप डॉट्स कनेक्ट कर सकते हैं कि मूसेवाला किसका शागिर्द है। खालिस्तान के जो खुराफाती नेता हैं खालिस्तानी आंदोलन के, उनका खुराफ, उनके शागिर्द हैं। और ये सब क्यों आ रही है टिप्पणियां? क्योंकि कहीं ना कहीं इनका जो उद्देश्य है, इनका जो मकसद है और इनकी जो दृष्टि है वो भारत को संभालने की नहीं है, भारत को हानि पहुंचाने की है। और कांग्रेस पार्टी अब, अब कटघरे में खड़ी है, उसका, उसका कोई आगे विकल्प नहीं है। इसलिए ये उटपटांग टिप्पणियां और दोष प्रतिदोष, अब और रोना गाना हम सुनेंगे कल के दिन, तो ये जारी रहेगा। पर बहुत स्पष्ट और साफ है, देश की जनता बहुत समझदार है, देश की जनता जानती है उसने क्या विकल्प को चुनना है और वो कर चुकी है और अपना निर्णय कैद किया है उसने ईवीएम्स में, जो कल पूरे देश को साफ पता चल जाएगा।
मैम, सिद्धू उस मूसेवाला दिवंगत नेता कांग्रेस के भले ही प्रत्याशी थे, लेकिन उनकी जिस तरह से मृत्यु हुई उस पर तो बीजेपी नेताओं ने भी शोक संवेदना व्यक्त की है। उसमें आप खालिस्तानी कनेक्शन कहाँ से ले आई ये मुझे समझ नहीं आया, लेकिन अभी पंजाब गए थे राहुल गांधी तो वहां पर उन्होंने
कि मृत्यु होती है तो वो जश्न का, किसी की मृत्यु कोई ज, ज, जश्न का माहौल नहीं होता है।
श्रद्धांजलि भी दी थी। जी
मृत्यु होती है तो शोक संदेश तो किसी का भी हो, दुश्मन का भी हो, उसमें तो देने ही वाले हैं।
मैम, लेकिन एक बात नहीं नहीं खालिस्तानी कनेक्शन आप लेकर आई उस पर मैंने कहा ना कि खालिस्तानी कनेक्शन यहाँ पर कैसे आ गया?
ये संस्कार है हमारे। वही है ना खालिस्तानी कनेक्शन है ना। आज राहुल गांधी ने उनका नाम लिया है और ये टिप्पणी राहुल गांधी ने ही दी है।
मैम वो बहुत फेमस गाना है सिद्धू मूसेवाला का 295 जिसका आप बात कर रही हैं।
जी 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 जी, बिल्कुल सही कहा आप, बिल्कुल well, you are very well oriented with the topic. Rahul Gandhi ने सुबह ये टिप्पणी क्यों दी और आज ही क्यों दी?
हम्म
और वो एक जिम्मेदार राष्ट्रीय दल के सर्वोच्च नेता हैं, वो क्या बोलना चाहते हैं?
ठीक है, जितेंद्र मिश्रा जी बेहतर बता पाएंगे। जितेंद्र मिश्रा जी, कड़ी से कड़ी जोड़िए जरा और बताइए, ये 295 का संदेश देकर राहुल गांधी ने आखिरकार क्या और किसको संदेश पहुंचाने की कोशिश की है? वाणी आहलूवालिया पूछ रही हैं।
देखिए, सबसे पहली चीज तो <clears throat> मूसेवाला पर जो टिप्पणी आई है आदरणीय विद्वान प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी की, उसको लेकर के ये समझने का कोशिश की जाएगी कि टिप्पणी गलत नहीं है। निश्चित तौर पर जब प्रज्ञा भारती, प्रज्ञा ठाकुर हेमंत करकरे पे कह सकती है कि अच्छा हुआ मर गया, मैंने श्राप दिया था, तो किसी के लिए भी कोई भी शब्दों का इस्तेमाल भारतीय जनता पार्टी में मुझे लगता है मर्यादा के लिए नहीं है। अब दूसरी चीज आती है ईवीएम पर। लाल कृष्ण आडवाणी से लेकर के जेबीएल नरसिम्हा, इतनी मोटी मोटी किताबें लिखी है इन्होंने ईवीएम के विरोध में। आज ईवीएम अच्छी हो गई, अगर आज अच्छी है तो उस दिन अच्छी क्यों नहीं थी जब लाल कृष्ण आडवाणी इसका विरोध कर रहे थे, जब जेबीएल नरसिम्हा इस पर किताबें लिख रहे थे इसके विरोध में, तब वो बुरी थी, आज वो अच्छी हो गई। एक चीज अब सुनिए आप इस दो सौ पंचानवे के गणित को। निश्चित तौर पर हमने मेहनत की है, हमने कार्यकर्ताओं के साथ कड़ी चुनौती भारतीय जनता पार्टी की सरकार को पेश की है।
हम्म।
और कल तक आप देखेंगे, कल तक सारे लोगों का, मीडिया जगत के लोगों की सर्वे अलग था। इस ओपिनियन पोल के आने के बाद, इस एग्जिट पोल के आने के बाद आपने देखा किस तरीके से बदल गया। दो दिन पहले तक जो आप सर्वे कर रहे थे और आज जो एग्जिट पोल से सर्वे आए हैं, इनमें जमीन आसमान का अंतर है। ऐसा कैसे राय बदल गई? सैकड़ों चैनलों पे मैंने देखा है, एक से एक बड़े डिबेटर देखे, वरिष्ठ पत्रकार देखे जो फील्ड पे लगातार घूम रहे थे, उनकी टिप्पणी और उनकी प्रतिक्रिया ये नहीं थी जो आज एग्जिट पोल दिखा रहा है। मेरा ये कहना है ये वही एग्जिट पोल लाने वाले लोग हैं जिन्होंने 2000 के नोट में चिप बताई थी कि इसको कहीं भी रख दीजिए ढूंढ लिया जाएगा।
नहीं, कर्नाटक के लिए भी तो एग्जिट पोल गलत साबित हुए थे ना जितेंद्र मिश्रा जी।
यही लोग आज एग्जिट पोल कर रहे हैं। मैं, मैं बिल्कुल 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 बता रहा हूँ, मैं बिल्कुल बता रहा हूँ, कर्नाटक पे भी आ रहा हूँ, राजस्थान पे भी आ रहा हूँ।
राजस्थान के लिए नहीं हुआ।
मेरा कहना है कि ये वही लोग हैं जो 400 400 पार की बात 4 महीने से चिल्ला रहे थे, उन्हीं के सर्वे आ गए। इन सर्वों से हम, सर्वे से हमको फर्क नहीं पड़ता है। फर्क इसलिए है कि हमें मालूम है जनता की हकीकत क्या है, हमें मालूम है हमारी मेहनत कितनी हुई है, हमें मालूम है हमें वोट कैसे मिला है। इसलिए हम आत्मविश्वास से भरे और हम ये कह सकते हैं कि कल जो परिणाम आएंगे वो इन एग्जिट पोल को नकारते हुए आएंगे। एक चीज। दूसरी चीज, इस एग्जिट पोल की विश्वसनीयता पर कहां तक विश्वास किया जाए?
हम्म।
5 लाख लोगों के सर्वे का नमूना लेके आप इस देश के 100 करोड़ वोटरों को तय करते। बिहार में ये जो पासवान की पार्टी है, चिराग पासवान की, वो 5 सीटों पर चुनाव लड़ रही है और 6 से लेके 8 सीटों का उनको परिणाम उनके पक्ष में बता रहे हैं। ये इनका एग्जिट पोल है। झारखंड में सीपीआई एक सीट पे चुनाव लड़ रही है, 3 सीटें उसको ये जीतने के लिए दे रही है। ये इनका एग्जिट पोल है।
अच्छा,
अब बात हरियाणा की की जाए, देखिए सारी स्क्रीनशॉट मेरे पास है, सारी की सारी लिस्ट आपके पास।
हाँ। नहीं नहीं, सबके पास वो स्क्रीनशॉट सोशल मीडिया पर सुबह से ही घूम रहे हैं जितेंद्र मिश्रा जी, लेकिन समय 20 मिनट का ही मिलता है मुझे डेली डिबेट के लिए, तो मैं बाकी के तीन और मेहमान भी हैं।
हरियाणा में द... मैं बता ही रहा हूं आपको कि इन सर्वे इन इन एग्जिट पोल पर भरोसा नहीं किया जा सकता।
समझ गई मैं, समझ गई मैं कि कांग्रेस एग्जिट पोल पर विश्वास नहीं कर रही है, आप ये कहना चाह रहे हैं ना? ठीक है, अब जरा छत्तीसगढ़ चल लेते हैं। अनुभव शुक्ला जी भी जुड़ गए हमारे साथ, तस्वीरों में दिखाई दे रहे हैं, स्वागत है आपका। उमेश घोरमोड़े जी, छत्तीसगढ़ में क्लीन स्वीप या वही पुराना वाला रिकॉर्ड?
धन्यवाद। नहीं नहीं, इस बार छत्तीसगढ़ में हम क्लीन स्वीप करने जा रहे हैं और कांग्रेस जीरो पर बोल्ड होने जा रही है। और ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा हूं, चुनाव के दरमियान आप लोगों ने भी कवर किया, आप खुद रायपुर आई थी और आपने खुद करीब से छत्तीसगढ़ के चुनाव को भी देखा है।
हाँ।
हम एक एक सीट पर गए, हमारे कार्यकर्ताओं से जो फीडबैक निकल करके आया है उस आधार पर भी मैं कह सकता हूं, और जो आपके एग्जिट पोल आ रहे हैं उसमें भी छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी के वोट शेयरिंग में दो परसेंट का इजाफा इस बात की ओर हमको आसान्वित करता है कि जब दो प्रतिशत जो हमारे मत प्रतिशत बढ़ रहे हैं वोट शेयरिंग में, तो निश्चित तौर पर हम इस बार पूरी की पूरी ग्यारह की ग्यारह सीटें जीतने जा रहे हैं। और जिस प्रकार से छत्तीसगढ़ के अंदर में कांग्रेस के अंदर में टूट रही, कांग्रेस के अंदर में आपस में इंडिविजुअल उन्होंने चुनाव लड़ने का काम किया, कांग्रेस के दिग्गज नेताओं का, यहाँ तक कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी का उनके लोकसभा क्षेत्र राजनांदगांव के अंदर में जिस प्रकार से कांग्रेस के नेताओं कार्यकर्ताओं ने विरोध किया, उनके टिकट बदलने के लिए पत्राचार तक खड़गे जी तक किए गए, तो ये तमाम विषय रहे।
हम्म।
और अभी ही कुछ दिन पहले विधानसभा के चुनाव हुए हैं, उसमें भी भारतीय जनता पार्टी को छियालीस प्रतिशत मत मिले। हमारा पचास इक्यावन प्रतिशत मत का टारगेट था और आपका एग्जिट पोल भी हमारी अपेक्षा के अनुरूप बावन प्रतिशत तक की वोट शेयरिंग हमको दे रहा है। तो ये तमाम आधार हैं जिस आधार पर हम कह सकते हैं कि इस बार ग्यारह सीटें हम जीतेंगे। एक और आधार है, पिछले दफे विधानसभा के चुनाव में हमारी करारी बुरी हार हुई थी, जनता ने जनादेश दिया था, हमने विपक्ष में काम किया, उसके बावजूद भी जो दो हज़ार उन्नीस के अंदर के जो लोकसभा के चुनाव हुए थे उसमें हमको पैंसठ विधानसभा क्षेत्रों के अंदर में जीत मिली थी। लगभग 50 प्रतिशत वोट शेयरिंग हमारी 19 के चुनाव में रही थी, जबकि हमारे विधानसभा के लिहाज से केवल चौदह विधायक थे।
हम्म।
आज तो हम चौवन है और लगातार चार पांच महीनों में मोदी जी की गारंटी को हमने पूरा करने का काम किया है, विष्णुदेव साय सरकार के सुशासन में हमने काम करने का काम किया है, तो हमें पूरी उम्मीद है इस बार ग्यारह की ग्यारह सीटें।
नहीं, कहीं ऐसा ना हो जाए ना कि विधानसभा में पिछली बार वो जीते थे तो आप लोकसभा में निकाल लिया आपने, और इस बार अगर आप विधानसभा आप जीते हैं तो कहीं लोकसभा वो निकाले। हालांकि एग्जिट पोल में तो अभी भी वही आ रहा है कि या तो कांग्रेस शून्य पर जाएगी या दो ही अपनी सीट बचा पाएगी। हालांकि अनुभव शुक्ला जी, आप बताएं क्या कह रहा है आपका अनुभव? कांग्रेस पार्टी के को बड़ी कीमत चुकानी पड़ी है आपसी कलह की, जिसे आपके बड़े नेता ने बताया स्लीपर सेल, क्या आया है आपका इंटरनल सर्वे में?
सबसे पहले तो अपर्णा जी, आपको, आपके सभी सम्मानीय दर्शकों को मेरा नमस्कार और मेरे साथी पैनलिस्ट को मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के सादर प्रणाम। देखिए अपर्णा जी, अभी बात जब आपने शुरू करी थी तो बोल रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी वाले मिठाई ऑर्डर करना शुरू कर चुके हैं। मैं याद दिलाना चाहूंगा, कुछ साल पहले 2021 में भी इनने बहुत लड्डू बांटे थे, मिठाइयां का ऑर्डर दिया था। जब बंगाल के चुनाव में इनने नारा दिया था 200 पार 200 पार 200 पार, और उससे आधी भी सीटें नहीं आई थी, वो लड्डू को फिर फेंकना पड़ गया था। तो इनको बोलिए जरूरत से ज्यादा लड्डू ऑर्डर ना करें तो ज्यादा अच्छा है। जहां तक बात छत्तीसगढ़ की है तो छत्तीसगढ़ में उमर जी बोल रहे थे कि इनने विपक्ष में बहुत काम किया है। मैं इनको याद दिलाना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में मकड़ी के जाले निकालने के लिए भी लोग नहीं बचे थे साहब। वो तो आखिरी में आप जो कुछ किए हैं छह आठ महीने में और आपने जो झूठ फरेब फैलाया है उसके आधार पे आपने सरकार बनाई है। निश्चित रूप से हमें हार का सामना करना पड़ा है और हम उसको पूरी ईमानदारी से स्वीकारते हैं। कुछ हमसे चूक हुई होगी, लेकिन ये चूक इस बार नहीं होने वाली है। मुझे एक बॉलीवुड पिक्चर का एक डायलॉग याद आ गया जो एग्जिट पोल के बारे में बातें हो रही हैं जिस प्रकार की, उस पर भी आता हूं, बट वो डायलॉग बड़ा हास्यात्मक है। इतनी सी हल्दी पूरे घर में मल दी तो जवाब दो जल्दी, इलेक्शन में कौन सी पार्टी जीतेगी। तो ये जो एग्जिट पोल है ये कुछ उसी प्रकार का है कि नरेंद्र मोदी जी ने बोला कि बहुत भयंकर होना चाहिए, बहुत भयंकर होना चाहिए। तो ये एग्जिट पोल कराने वाले जो दल हैं उनने कह दिया कि मोदी जी ऐसा एग्जिट पोल कराएंगे कि आपको छोड़िए पूरे देश को ही विश्वास नहीं होगा। जैसा अभी झारखंड के और बिहार के बारे में, हरियाणा के बारे में बताया, उसी तरीके से तमिलनाडु में कांग्रेस 9 सीट पे लड़ रही है, उनको बोलते हैं 15 से 16 सीट मिलेंगी। राजस्थान में 25 में से 33 सीट एनडीए को दे रही है।
ठीक है, समझ गई अनुभव जी, यही बात आपके साथी जो एमपी के प्रवक्ता हैं जितेंद्र जी, वो भी यही इन आंकड़ों को गिना रहे थे।
एक बात ये हो गई।
मैंने तब भी कहा था कि ये आंकड़े सुबह से सोशल मीडिया पर घूम रहे हैं और ये जो एरर हुआ है उसके बारे में तो हम बात कर ही रहे हैं, लेकिन ये मैंने आपसे पूछा कि कांग्रेस, छत्तीसगढ़ कांग्रेस की आंतरिक रिपोर्ट क्या कह रही है, किस कितनी सीट पर जीत का दावा कर रहे हैं, ताकि कल मैं आपसे पूछ पूछ सकूं ना वही सवाल फिर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, कल बिल्कुल दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। छट्टी का दूध तो भारतीय जनता पार्टी को कल याद आना ही है। लेकिन आपके सवाल का सीधा जवाब देते हुए मैं ये कहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी से बेहतर परफॉर्मेंस छत्तीसगढ़ में कांग्रेस का आने वाला है। वो जितनी सीट लाएंगे उससे एक सीट ज्यादा छत्तीसगढ़ कांग्रेस की आने वाली है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
चार महीना पहले याद दिलाया,
एक बात। दूसरी बात, जिस प्रकार से इन्होंने अभी इतने महीनों की इनकी विष्णुदेव साय की असहाय सरकार, यहाँ पे जन जन कह रहा है कि असहाय हो गई सरकार।
हाँ ठीक है, उसके लिए हम हर दिन बात करेंगे, चिंता मत कीजिए अनुभव जी। तो आपने क्या कहा, जितनी ये लाएंगे उनसे एक ज्यादा, ये कहा ना आपने?
जी, मैंने यही कहा।
ठीक है, आ, अब मैं आगे बढ़ती हूँ, आऊंगी घोरमड़े साहब।
हम ग्यारह में ग्यारह ला रहे हैं, अब ये बारह कहाँ से लाएंगे?
अरे भाई, आप जब पाकिस्तान और बलूचिस्तान से ला सकते हो सीट, तो हम भी ग्यारह में बारह लाते हैं साहब।
तनुज दीक्षित जी, तनुज जी, तमाम समीकरणों को तो आप एनालाइज करते ही आ रहे हैं, पूरा पॉलिटिकल टेम्परामेंट पर हम लगातार हमने डिस्कशन किया ही है। आज जो अब निकलकर सामने आ रहा है, एग्जिट पोल को दोषारोपण करने से क्या फायदा, कल तस्वीर साफ हो ही जाएगी। क्या नजर आ रहा है अभी आपको?
देखिए, मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस या कोई भी अन्य दल इस समय एग्जिट पोल आने के बाद से एक दूसरे पर प्रत्यारोप कर रहे हैं। वो अभी तक तो प्रत्यारोप करते आ रहे थे, लेकिन अब जो है पूर्ण रूप से प्रत्यारोप एग्जिट पोल्स पे हो रहा है, जो कि मुझे लगता है सरासर गलत है, क्योंकि एग्जिट पोल कहीं सारे जुझारू पत्रकार की ग्राउंड रिपोर्ट्स के ऊपर आधारित होता है, जो कि पूरे राष्ट्र भर में अपने क्षेत्रों में, गृह क्षेत्रों में मेहनत करते हैं, दिन रात करते हैं, और उसके बाद एक एग्जिट पोल की रिपोर्ट्स बनती है। तो इस तरीके से किसी भी दल का, चाहे वो कांग्रेस हो या अन्य कोई भी दल हो, और अगर वो एग्जिट पोल के ऊपर इस तरीके से सवाल खड़े करते हैं तो निश्चित ही ये गलत है, पूर्णतः मैं इसके साथ समर्थन नहीं करता हूं। दूसरा, मुझे लगता है एग्जिट पोल आज दिनांक तक जब कभी भी आए हैं बहुत हद तक सटीक जाते हैं, और जैसे कि हम जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर खुशी की एक अलग ही लहर है, क्योंकि एग्जिट पोल पूरे तरीके से एनडीए की सरकार और भारतीय जनता पार्टी की सरकार तीसरी बार बना रही है। तो मुझे यही लगता है कि कांग्रेस का जो इस समय दोषारोपण चल रहा है वो उन्होंने पार्टी की जगह अब एग्जिट पोल्स पे करना शुरू कर दिया, जो कि मुझे सही नहीं लगता इस समय। जी।
ठीक है, वाणी जी कुछ कहना चाह रही जी। वाणी जी ऐड कीजिए।
भाई साहब, भाजपा ने एग्जिट पोल्स के ऊपर कोई भी अभद्र टिप्पणी नहीं की है और ना ही कहीं कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद लेके ऊटपटांग नैरेटिव्स को जनरेट करने का प्रयास किया है। दूसरी चीज, आप ध्यान दीजिए कांग्रेस का, मैं सिर्फ कांग्रेस की बात कर रही हूं, अलायंस की नहीं। कांग्रेस की अटैक रेट और वोट शेयर कितना है पूरे देश में? अटैक रेट 9 से 16% है और वोट शेयर गिर चुका है। वोट शेयर का अंतर भाजपा के साथ 20 से 22% से ज्यादा है पूरे देश भर में, आपको वेरिएशंस मिलेंगे। दूसरी चीज, जाले वहां रखते हैं जहां काम नहीं होता। भाजपा और उसके कार्यकर्ता अथक मेहनत, जनसंपर्क, योजनाओं का क्रियान्वयन और मोदी सरकार के अंतर्गत जो भी कार्य दिए जा रहे हैं उनको जमीनी तौर पर नीचे उतारने का काम करते हैं। तो जाले कहाँ लग रहे हैं और कहाँ लिपापोती हो रही है, आप उसके बारे में विचार करिए।
नहीं वाणी जी, लेकिन अगर आपके सांसद, आपके नेता, विधायक इतना ही काम करते हैं तो जो रिपीटेड एमपी से इस बार जो कंटेस्ट कर रहे थे, क्यों वो मोदी के नाम पर वोट मांग रहे थे? फिर अपनी उपलब्धि क्यों नहीं गिनवा रहे थे?
देखिए मैडम, ये लोक ये लोकल, ये ये राज्य का इलेक्शन नहीं है, ये पूरे राष्ट्र का इलेक्शन है। राष्ट्र का इसलिए कि हम नींव रख रहे हैं आगे आने वाले देश आ, समय के लिए देश में क्या होना है। जो अब तक कार्य हुए हैं पिछले 10 साल में, गड्ढे भरे गए हैं कांग्रेस के 40 साल के शासन के, तो अब जो हमने काम करना है वो विकसित भारत का हमको जो रूपरेखा रखनी है, जो हमको आधुनिकीकरण करना है उसका है।
हम्म, ठीक है, 2047 का विजन लेकर चल रहे हैं जितेंद्र जी।
देखिए, सबसे पहली चीज तो एग्जिट पोल पर सवाल उठाने की बात आई। ये एग्जिट पोल क्यों कराया जा रहा है, इस पर भी तो जवाब आना चाहिए। कौन सी जरूरत थी, दो दिन बाद तो एग्जिट पोल आने वाला था, और इस एग्जिट पोल को कराने का खर्चा किसने दिया, यह भी सवाल पूछना चाहिए। और रहा सवाल कि ज्यादातर नतीजे सफल होते हैं, तो ये आपका छत्तीसगढ़ का रिजल्ट और पिछला एग्जिट पोल देख लीजिए, क्या क्या एक्सिस माई इंडिया से लेकर के सी वोटर तक क्या कह रहा था और परिणाम क्या आए। मैं तो सारी चीजों के दस्तावेज लाया हूं, मैं खाली बयानबाजी करने नहीं आया हूं। रहा सवाल अब भारतीय जनता पार्टी का, तो आप ये देखिए, प्रधानमंत्री को 10 साल की बात करना चाहिए था, 10 साल में क्या विकास हुआ वो बताना चाहिए था, और आगे 5 साल में क्या करेंगे ये बताना चाहिए था। अगर प्रधानमंत्री घबराए हुए नहीं होते तो मांस मछली मटन और मंगलसूत्र और आखिरी में तो मुजरा तक आ गया। ये प्रधानमंत्री के भाषण है, ये साफ बताता है कि प्रधानमंत्री खुद आत्मविश्वास लेके नहीं आए। उन्हें लग रहा था कि विकास पे चुनाव नहीं होगा, मैं चुनाव को भटका ले जाऊंगा, लेकिन ये 2024 का दौर है। 2014 आपने सपने दिखा के जीत लिया, 2019 राम मंदिर का प्रकाश।
अरे आप आत्मविश्वास पर सवाल उठा रहे हैं जितेंद्र जी, वो तो जब आखिरी मन की बात का कार्यक्रम का प्रसारण किया था अपने इस कार्यकाल में, तब भी उन्होंने कहा था कि अगली बार मिलूंगा तो इस टॉपिक पर बात करूंगा, वहां तो उनका आत्मविश्वास नजर आया था।
हाँ, मैं बता रहा हूं ना, पूरे पूरे 5 साल में उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। आ, क्योंकि इसलिए कि उन्हें लग रहा था कि चुनाव को हिंदू मुसलमान पे, शमशान कब्रिस्तान पे, भारत पाकिस्तान पे लड़ेंगे और
एक्चुअली।
ठीक है, एक शॉर्ट कमेंट अनुभव जी।
चुनाव जीत जाएंगे। दो, 2024
जी अनुभव जी,
मैं तनुज जी ने जो बातें कही थी,
का चुनाव जो है इंटरनेट का चुनाव आ गया।
हाँ बस आखिरी सेकंड में। जी जी
मैं तनुज जी ने जो बातें कही थी उस पर बहुत संक्षिप्त में बात जोड़ना चाहूंगा। उन्होंने कहा था ये एग्जिट पोल के बारे में, तो मैं ये उनको बताना चाहूंगा, सबके साथ साझा करना चाहता हूं कि यहाँ के जो एग्जिट पोल जो एजेंसीज कराती हैं वो सीक्रेसी मेंटेन करती हैं, वो अपनी मेथडोलॉजी पे कभी भी खुल के बात नहीं करती कि क्या मेथडोलॉजी करती हैं, टेलीफोनी से लेती हैं, ईमेल से लेती हैं, डायरेक्ट इंटरव्यू करती हैं। कुछ चीजें वो प्रत्यक्ष दिखाती हैं, लेकिन बहुत सारी चीजें पर्दे के पीछे होती हैं। क्या सैंपल साइज लिया गया, सैंपल की डाइवर्सिटी क्या थी, मेरी बात पूरी हो जान दीजिए, मेरी बात पूरी हो जान दीजिए, मेरी बात पूरी हो जान दीजिए, धीरज रखिए, मेरी बात, मेरी बात पूरी, मेरी बात पूरी हो जान दीजिए, आप मेरी बात सुन लीजिए।
नहीं, हमने तो हमने पूरी ट्रांसपेरेंसी बरती है, पंचानवे हजार लोगों से बात की है, ग्यारह अलग अलग भाषाओं में सवाल पूछे हैं। ये तो हमने अपना काम करने जो सर्वे किया है उसकी पूरी प्रक्रिया समझाई। इतना ही समय था मेरे पास, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, कल हम बात करेंगे नतीजों पर, एग्जैक्ट तस्वीर पर। बहुत धन्यवाद आप सभी का ही चर्चा में शामिल होने के लिए। मध्य प्रदेश की Maha Debate में इतना ही, लेकिन सबसे तेज नतीजे आप कहां देख पाएंगे? न्यूज़ 18 नेटवर्क पर। तो सुबह पांच बजे से ही लगातार जारी हो जाएगी कवरेज, जुड़े रहिएगा और अभी भी खबरों के लिए देखते रहिए न्यूज़ 18 Madhya Pradesh Chhattisgarh.